सड़क जाम कर प्रदर्शन करने वालों के खिलाफ प्रशासन सख्त। बीते शनिवार को दरभंगा कमतौल बसैठ एसएच पचहत्तर स्थित रजौन चौक पर दरभंगा महिला थाना कांड संख्या चालीस बाई बीस की पीड़िता के मुआवजा एवं अन्य मांगों को लेकर सड़क जाम कर रहे प्रदर्शनकारियों के खिलाफ जिला प्रशासन ने कार्रवाई किया, जिससे वहां के लोगों में दहशत फैल गया है। प्रदर्शन कर रहे लोगों ने प्रशासनिक अधिकारियों पर जानलेवा हमला कर दिया था। इसको लेकर जाले के बीडीओ राजेश कुमार ने भीड़ को उकसाने वाले रजौन गांव निवासी सुबोध भंडारी, पूर्व मुखिया आफाक आलम, रोहित कुमार, संजय ठाकुर, मंगल सहनी, संजय झा, जमाहिर शाह, संजय शाह, सटे मधुबनी जिला के बेनीपट्टी थाना के पाली गांव निवासी रंजीत पासवान, रुपेश मिश्रा, गुड्डू ठाकुर, नीतीश मिश्रा एवं पतौना ओपी के मदपुर निवासी दीपक कुमार सिंह, अमन कुमार उर्फ कन्हाई सहित कुल 29 नामजद एवं 130 अज्ञात पुरुष एवं महिलाओं के विरुद्ध गाली गलौज करते हुए जानलेवा हमला करने की प्राथमिकी कमतौल थाने में दर्ज कराई थी। बताते चले कि रजौन चौक से होकर ही बसैठ तथा साहर घाट जाया जाता है, जो उक्त दिनों घंटों बाधित रहा। बीडीओ ने उल्लेख किया है कि मुआवजे एवं अन्य मांगों को लेकर रजौन चौक को जाम किए जाने की सूचना उन्हें कमतौल थाना अध्यक्ष सरवर आलम ने दी। उन्होंने विधि व्यवस्था की उत्पन्न समस्या को देखकर वरीय अधिकारियों को सूचित करते हुए करीब डेढ़ बजे रजौन चौक पर पहुंचे। वहां कमतौल पुलिस इंस्पेक्टर बसंत कुमार झा, कमतौल थाना अध्यक्ष, जाले थाना अध्यक्ष एवं सिंहवाड़ा थाना अध्यक्ष अपने दल बल के साथ मौजूद थे। लगभग डेढ़ सौ से ऊपर की संख्या में महिला एवं पुरुष सड़कों को जाम कर प्रशासन विरोधी नारे लगाते हुए जबरदस्ती नियम के विरुद्ध कार्य करने के लिए गाली गलौज करते हुए उन पर जानलेवा हमला कर दिया। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए किसी भी तरह की भीड़ पर सख्त पाबंदी होने के बावजूद लोगों ने उसकी धज्जियां उड़ाई। फिर अतिरिक्त पुलिस बल के पहुंचने पर भीड़ हटी। प्रदर्शनकारियों के नौ साइकिल एवं नौ बाइक को जब्त करते हुए पुलिस ने पूर्व मुखिया अफाक आलम को मौके पर गिरफ्तार कर लिया है। Bureau report, SDF news, Madhubani.